दोस्तों ये है यामाहा का न्यू लॉन्च ray zr का hybrid एडिशन Bluetooth कनेक्टिविटी के साथ। ray zr hybrid में चार वेरिएंट और 12 से ज़्यादा कलर का ऑप्शन है। ये इसका रेडिश येलो कॉकटेल कलर है डिस्क ब्रेक के साथ में। इसमें क्या क्या बदलाव हुए हैं, फीचर्स क्या हैं, माइलेज क्या है और इस पर आपको कैश का कितना डिस्काउंट मिलने वाला है, ये भी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम इसके फ्रंट प्रोफाइल से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको एक ट्रांसपेरेंट विंडशील्ड का ग्लास मिलता है, जिसके ऊपर आपको ब्लू कोर hybrid का स्टिकर मिलता है और इसके सेंटर में आपको एलईडी पोजीशन लाइट मिलती है और इसके जो इंडिकेटर हैं वो आपको वही पुराने वाले बल्ब के मिलते हैं। और यहाँ पर आपको नंबर प्लेट का ऑप्शन और इसकी जो हेडलाइट है वो अब आपको जो है इसमें फुली एलईडी सेटअप के साथ देखने को मिल जाती है, जो कि एक नया बदलाव है इस ray zr scooter में। और यहाँ पर आपको ग्राफिक्स नहीं मिलते हैं। नीचे की साइड में आपको यामाहा का लोगो और येलो कलर के स्टिकरिंग देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी यूनिक लग रही है। और इसका जो फ्रंट मडगार्ड है वो आपको ब्लैक मैट फिनिश के साथ मिलता है, जैसा कि इसमें आपको यूनिफाइड ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है 190 mm की डिस्क ब्रेक के साथ में और 90 90 12 का टायर साइज दिया गया है। इसके फ्रंट में आपको जो है टेलीस्कोपिक फॉर्क टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं। इसके मीटर कंसोल की बात करें तो यहाँ पर आपको येलो कलर का कॉम्बिनेशन मिलता है। बीच की साइड में आपको जो है डिजिटल मीटर मिलता है और यामाहा का लोगो इसके नीचे की साइड में दिया है। और यहाँ पर आपको जो है ऑटो मोड की indication light, engine malfunction indication light, eco mode indication light, turn signal indication light और यहाँ पर आपको ऑटो असिस्ट की इंडिकेशन लाइट देखने को मिलती है, जो कि इसमें न्यू ऐड की गई है। और यहाँ पर आपको फ्यूल की reading, kilometre per hour speed की रीडिंग और आरपीएम की रीडिंग देखने को मिलती है। इसमें Bluetooth कनेक्टिविटी का भी ऑप्शन दिया है। आप अपने Bluetooth को कनेक्ट करके यामाहा मोटरसाइकिल के एप्लीकेशन में riding history, locate my vehicle, parking record जैसी फीचर्स को देख सकते हैं। और इसके जो साइड मिरर हैं वो भी काफ़ी यूनिक डिजाइन के दिए गए हैं। और यहाँ पर आपको लो बीम हाई बीम का स्विच, इसी में आपको पासिंग का स्विच और इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच मिलता है। इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको ऑटो मोड का स्विच मिलता है, नीचे आपको सेल्फ का स्विच मिलता है। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो येलो कलर इसमें आपको नया देखने को मिलता है और इसके जो ग्राफिक्स हैं वो भी काफ़ी यूनिक दिए गए हैं। येलो और ब्लैक कलर का जो कॉम्बिनेशन है वो इस स्कूटर को काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट और काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश और काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी बनाता है। और यहाँ पर आपको यामाहा का और यहाँ पर आपको ग्राफिक्स मिल जाते हैं। और नीचे की साइड में आपको 145 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और यहाँ से आप इसके लेग स्पेस एरिया को देख सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूनिक और स्टाइलिश दिया गया है। और यहाँ पर आपको येलो और ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन मिलता है और यहाँ पर आपको की पॉइंट भी मिल जाता है। सीट के नीचे भी साइड में भी आपको जो है ब्लैक कलर दिया गया और यहाँ पर इसका जो पैनल है वो पूरी तरह से चेंज कर दिया है। पहले इसमें आपको थोड़ा सा कर्व देखने को मिलता था और यहाँ पर इसके पैनल के ऊपर आपको येलो कलर का कॉम्बिनेशन और जिसके ऊपर आपको ray zr का स्टिकर और 125 का स्टिकर मिल जाता है जो कि ग्राफिक्स के साथ में दिया गया है। और पिलियन के लिए आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट और यहाँ पर आपको जो है एग्जॉस्ट जो है वो वही पुराना वाला दिया गया है जो कि फाइबर की प्लेट के साथ दिया है। और यहाँ पर इसकी जो सीट है वो भी काफ़ी बदल दी है और पहले से इसकी जो सीट की जो क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर दी है, जिसके ऊपर आपको यामा का लोगो मिल जाता है। और इसके रियर की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर इसका जो ग्रैब हैंडल है ब्लैक कलर में दिया है और इसकी जो टेल लाइट है वो आपको हेलोजन की मिलती है। इंडिकेटर भी आपको इसमें जो है हेलोजन के मिल जाते हैं जो आपको इसमें पहले भी मिलते थे। अगर हम इसको दूसरी साइड से देखें तो यहाँ से भी आप इसको देख सकते हो, येलो और ब्लैक कलर इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा एनहेंस कर रहा है। इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 5.2 लीटर की दी गई है और यहाँ पर आपको साइड स्टैंड के ऊपर इंजन कट ऑफ का सेंसर मिल जाता है। अगर इसका साइड स्टैंड लगा होगा तो ये स्कूटर स्टार्ट नहीं होगा। यहाँ पर आपको किक स्टार्ट का ऑप्शन भी मिलता है और 110 90 10 का टायर साइज मिल जाता है। ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं, 10 इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील, 130 mm की ड्रम ब्रेक और यहाँ पर आपको यूनिट स्विंग टाइप के सस्पेंशन मिलते हैं। बात करें इसके इंजन और पावर की तो इसमें दिया है 125 सीसी का air cooled four stroke SOHC two valve BS six engine. इसकी मैक्सिमम पावर है 8.2 पीएस की 6500 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 10.3 एनएम का 5000 आरपीएम पर। इसके एडिशनल फीचर्स हैं position light, smart motor generator system, side stand engine cut off switch, hybrid technology, mobile Bluetooth connectivity. इसका कर्ब वेट है 99 केजी। तो दोस्तों मैं आपको Yamaha Ray ZR का hybrid एडिशन के एग्जॉस्ट के साउंड को नोट करा देता हूं। तो यहां से आप इसके एग्जॉस्ट के साउंड को नोट कर सकते हो। इसके इंजन में और इसके एग्जॉस्ट में कोई भी बदलाव नहीं हुआ है, जैसा कि यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के साउंड को नोट कर सकते हो। दोस्तों इसका जो साउंड है वो भी काफ़ी यूनिक और काफ़ी ज़्यादा साइलेंट दिया गया है। इसके माइलेज की बात करें तो जैसा कि 125 सीसी का स्कूटर है, इसमें आपको 50 से 55 kmpl का आसानी से माइलेज मिल जाएगा। तो दोस्तों बात करें इसके प्राइस की और डिस्काउंट की तो Yamaha Ray ZR hybrid के डिस्क वेरिएंट की एक्स शोरूम कीमत है इक्यासी हज़ार तीन सौ साठ रुपये और इकतीस अक्टूबर 2021 तक इस स्कूटर पर आपको चार हज़ार रुपये का कैश का डिस्काउंट मिल जाएगा एक्स शोरूम कीमत पर। ये एक्स शोरूम प्राइस और ऑफर मैंने आपको बताया है TANUSHKA AUTO YAMAHA Madhyamgram Kolkata showroom का। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप कोलकाता या आसपास से हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल करके इसके ऑन रोड प्राइस की और इसके ऑफर की ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो Dev mtr चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर दें। मैं आपके लिए ऐसे ही न्यू न्यू बाइक और स्कूटर की वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।